Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सभी लोग? I hope कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। लेकर आई हूँ बहुत ही useful tips जिसके थ्रू आपका सभी काम बहुत ही आसान तरीके से होगा और साथ ही में घंटों का काम मिनटों में होगा। तो चलिए इसी के साथ आज का वीडियो शुरू करते हैं। सो गाइस, आजकल हम अपने घरों में ट्यूबलाइट के बदले इस तरह का एलईडी बल्ब का यूज़ करते हैं। अब देखिए, एलईडी बल्ब का रोशनी जो होता है ना, वो काफ़ी ज़्यादा तेज़ होता है। कई बार ऐसा होता है आंखों में चुभता है। घर में अगर बड़े बुजुर्ग होते हैं ना, उनको बहुत दिक्कत होती है, उनका आंखों में बहुत चुभने लगता है। तो इसके लिए एक छोटा सा ट्रिक लेके आ चुकी हूँ। सबसे पहले हम क्या करेंगे, बल्ब को इस तरह से खोल लेंगे। अब इसमें हम एक ट्विस्ट लाएंगे। इसके लिए हमें चाहिए बलून। बलून का जो मुंह वाली पार्ट है, यानी कि इसका जो माउथ वाली पार्ट है, उसको हमें कट कर लेना है। कट करके इसका जो माउथ है उसको बड़ा कर लेना है, ताकि जब हम बल्ब में इसको डालें तो ये आराम से घुस जाए। देखिए कुछ इस तरह से इसमें हमें क्या करना है, बलून को बल्ब में पहना देना है। इजीली ये बल्ब में घुस जाएगा। ठीक है, देखिए कुछ इस तरह से बल्ब में ये सेट हो चुकी है अच्छी तरीके से। इसी तरह से जो भी कलर आपको पसंद है उस कलर का बैलून आप ले सकते हैं और ले करके इसमें पहना दीजिए, यानी कि बल्ब में बैलून को पहना दीजिए। अब मैं आपको बल्ब को जलाकर दिखाती हूँ। देखिए गाइस, पहले जो बल्ब जल रहा था और अभी जो बल्ब जल रहा है, दोनों का जो रोशनी है उसका अंतर देखिए, कितना स्मूथ रोशनी। और इसी वजह से देखिएगा लाइट का जो कलर है वो भी पिंक हो चुका है। और इस तरह से देखिए आप एज ए नाइट बल्ब भी इसका यूज़ आप इस तरह से भी ले सकते हैं। मार्केट में तो आपको कलरफुल इस तरह का बल्ब मिल जाएगा, बट घर में ही जब एक बैलून से बन जाए तो क्यों ना बनाए, है ना, बढ़िया सा आइडिया। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला टिप। तो मैंने यहाँ पर लिया है एक मास्क। अब देखिए मास्क का यूज़ तो हम कर लेते हैं, लेकिन उसको फेंकने से पहले इस तरह से आप मास्क को कट कर लीजिए। कट करने के बाद इसके अंदर रहता है एक सॉफ्ट वाली फैब्रिक, उसको हमें लेना है। ठीक है, देखिए ये वाली फैब्रिक बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होता है। कई बार ऐसा होता है हम चश्मा यूज़ करते हैं, अब चश्मा को वाइप करने के लिए ये वाली जो फैब्रिक होता है ना, कई बार ये गुम हो जाता है। अगर इस तरह से वो वाले फैब्रिक गुम हो जाए तो आप इसको एज ए चश्मा साफ़ करने के लिए ये वाली फैब्रिक का यूज़ आप इस तरह से ले सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही सॉफ्ट होता है, जिस कारण इस तरह से आप चश्मा को अच्छी तरीके से वाइप कर पाएंगे। इससे कि चश्मा में स्क्रैचेस या निशान वगैरह बिल्कुल भी नहीं आएगा, है ना, बढ़िया सा आइडिया। तो इस तरह से जब एक बार यूज़ हो जाए तो आप क्या कीजिए, चश्मे का जो बॉक्स है उसके अंदर इसको चश्मे के साथ डाल कर रखिए। नेक्स्ट टाइम जब यूज़ के लिए चाहिए होगा ना, फिर से आप इसको यूज़ कर पाएंगे, है ना, बढ़िया सा आइडिया। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला टिप। अगला टिप में मैंने यहाँ पे लिया है मिक्सी जार। अब देखिए मिक्सी जार का जो ढक्कन है यहाँ पे लगा हुआ रहता है रबर। कई बार ऐसा होता है इसका जो रबर है ये ढीला पड़ जाता है।
जिस कारण जब हम मिक्सी का यूज़ लेते हैं, मिक्सी को जब हम चलाते हैं तो सही से मिक्सी का जो ढक्कन है वो नहीं लग पाता है, जिस कारण हम जो भी मिक्सी में पीसते हैं वो बाहर निकल के आता है, सही से ढंग से नहीं पीसा जाता है। तो इसके लिए बढ़िया सा आइडिया आप कर सकते हैं। तो आप फ्रिज खोल लीजिए, फ्रिज के अंदर इस रबर को कुछ देर के लिए डाल के रखें, ठीक है, दो से तीन घंटे के लिए रख दीजिए। इससे आप देखिएगा ठंडा हो जाएगा, जिस कारण अब देखिए ये जो रबर है ये टाइट हो जाएगा। चलिए मैं आपको लगा कर दिखाती हूँ। अब देखिए इस तरह से जब आप रबर को लीड में लगाएंगे ना तो ये अच्छे से फिट हो जाएगा। तो देखिए गाइस, इसी तरह का छोटा-छोटा टिप्स अपना के हम अपने काम को आसान बना सकते हैं ना, बढ़िया सा आइडिया। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला टिप।
तो देखिए किचन टॉवल तो हम यूज़ करते ही हैं, जब हम किचन में खाना बनाते हैं तो हाथ में बार बार पानी लग जाता है तो उसको पोंछने के लिए किचन टॉवल हम रखते ही हैं। लेकिन किचन टॉवल को हम किचन में ऐसे ही इधर उधर रख देते हैं, जिस वजह से बहुत ही फैला हुआ दिखता है और बहुत ज़्यादा गंदा भी होता है। तो इसको स्टाइलिश से ऑर्गेनाइज करके हम कैसे रखें, तो इसके लिए आपको चाहिए एक कड़ा। जो कड़ा आप पहनते नहीं है, जो पुराना हो चुका है, जिसको आप डिस्कार्ड कर दिए हैं, वही वाला कड़ा ले लीजिए, नो प्रॉब्लम। और आपको चाहिए एक सेफ्टी पिन। तो सबसे पहले आप क्या कीजिए, किचन टॉवल को आप इस, इस तरीके से ट्रायंगल शेप में आ, कर लीजिए। उसके बाद एक कॉर्नर से देखिए इस तरह से इस कॉर्नर से ये जो कड़ा है ना, बैंगल है, इसको हम घुसा देंगे। सिंपल है, बहुत ही सिंपल है, ध्यान से देखिए वीडियो को। बस इस तरीके से, इस तरीके से आपको कर लेना है और एक पिन लगा दीजिए। बस इस तरीके से पिन से सिक्योर कर ले, बस बन गया है कितना स्टाइलिश किचन टॉवल। और इसको हम हैंग करेंगे किचन में, चलिए दिखाते हैं। तो इस तरीके से आप अगर किचन टॉवल को रखेंगे तो आपका किचन खूबसूरत भी लगेगा और ऑर्गेनाइज भी रहेगा और आसानी से आपको मिल भी जाएगा। यूजेबल है, बहुत यूज़ करने में आपके लिए बहुत ईजी रहेगा। इस तरीके से मैंने इसको किचन में हैंग कर दिया है, देखिए है ना, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। I hope ये टिप भी आप सबके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगा।
सो गाइस, मिक्सी का यूज़ हम सभी लोग करते हैं। अब देखिए मिक्सी का यूज़ करने के बाद मिक्सी को कुछ इस तरह से हम किचन प्लेटफॉर्म में ही रखा करते हैं, रख देते हैं, जिस कारण मिक्सी बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है और साथ ही में बहुत ज़्यादा चिपचिपा भी हो जाता है। अब देखिए बार बार इसको क्लीन करना पड़ता है, जिस कारण हमें बहुत टाइम और मेहनत दोनों ही लगता है। तो इसके लिए बहुत बढ़िया सा एक ट्रिक लेके आ चुकी हूँ। इसके लिए आपको लेना है पुराना टी शर्ट, बच्चों का पुराना टी शर्ट तो हमारे घर में होता ही है, बस उसको ले लीजिए। उसको लेने के बाद इस तरह से आप उल्टा कर लीजिए। उल्टा करने के बाद इसका जो नेक वाला पार्ट है, स्लीव से लेकर के नेक वाला पार्ट को इस तरह से हम इकट्ठा कर लेंगे, ठीक है। इस तरह से इकट्ठा करने के बाद अब हम क्या करेंगे, लेंगे एक रबर बैंड। रबर बैंड की मदद से इस तरह से इसको बांध देंगे ताकि ये अच्छे से फिक्स हो जाए, ये खुले ना, ठीक है। कुछ इस तरह से इसको बांधने के बाद इसको वापस से हम सीधा कर लेंगे, देखिए कुछ इस तरह से। और ये बहुत ही अच्छा सा प्रोटेक्टर बनके तैयार हो जाता है, जो बहुत ही खूबसूरत लगता है। और साथ ही में इसको बनाने के लिए हमें ना कटिंग ना सिलाई वगैरह कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ा है।
अब देखिए मिक्सी को जब हम किचन प्लेटफॉर्म में रखेंगे ना तो कुछ इस तरह से इसका जो वायर है उसको हम समेटेंगे। समेटने के बाद इसका वायर को हम एक रबर बैंड की मदद से इस तरह से बांध देंगे ताकि ये कम जगह में अच्छे से ऑर्गेनाइज रहे। अब हम क्या करेंगे, जो प्रोटेक्टर हम बनाए हैं उसको हम क्या करेंगे, इस तरह से मिक्सी के ऊपर डाल देंगे। देखिए कितना बढ़िया तरीके से मिक्सी कवर हो चुका है। तो इस तरह से मिक्सी को अगर ढक करके रखिएगा ना तो देखिएगा मिक्सी में धूल, गंदगी और चिपचिपापन बिल्कुल भी नहीं आएगा, जिस कारण आपका मिक्सी साफ क्लीन रहेगा। है ना बढ़िया सा आइडिया। बस एक पुराना टी शर्ट की मदद से इस तरह से आप मिक्सी को ढक करके कवर करके रख सकते हैं। सो गाइस, इसी तरह से छोटा-छोटा टिप्स अपना के हम अपने काम और मेहनत दोनों को ही बचा सकते हैं। आई होप ये आइडिया आपको बहुत पसंद आया है। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला टिप। सो गाइस, कई बार ऐसा होता है नेल्स के किनारों में या तो फिर उंगलियों के बीच-बीच में फंगल इन्फेक्शन हो जाते हैं, जिस कारण हमें बहुत ही दिक्कत होता है, हम ठीक से चल नहीं पाते हैं और हमें बहुत ही पेन होता है। तो इसके लिए एक छोटा सा ट्रिक लेके आ चुकी हूँ। ऐसा दिक्कत अगर आपके साथ भी होता है या आपके बच्चों के पैर में होता है तो आप एक काम कर सकते हैं। इसके लिए आप विक्स या तो फिर झंडू बाम ले लीजिए। पहले आप पैर को अच्छे से धो लीजिए, अच्छे से ड्राई कर लीजिए। उसके बाद इस तरह से विक्स या झंडू बाम जो भी आपके पास है उसको लेकर के नेल्स के किनारों में या तो फिर उंगलियों के बीच-बीच में इस तरह से लगा दीजिएगा। तो रात के टाइम अगर लगाइएगा ना तो सुबह उठकर देखिएगा बहुत हद तक राहत आराम मिलेगा। लेकिन हाँ, इसको लगाने से पहले पैर को अच्छे से धो लीजिएगा, यानी कि पैर को अच्छे से क्लीन करना बहुत ज़रूरी है। धोने के बाद पैर को अच्छे से सुखा लीजिएगा, ड्राई कर लीजिएगा, उसके बाद ही इसको लगाइएगा। ये बहुत ही यूज़फुल टिप है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है। सो गाइस, आज का वीडियो मैं यहीं पे एंड कर रही हूँ। आई होप आप सभी को आज का वीडियो यूज़फुल लगा है। वीडियो यूज़फुल लगने पे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, एक लाइक करके मुझे मोटिवेट कीजिएगा। चैनल पे न्यू यानी कि पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह का यूज़फुल वीडियो मैं अपने चैनल पर लाती रहती हूँ। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends and thanks for watching.